Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।
दुर्गा पूजा के बाद सभी पंडालों से माता की प्रतिमा को विसर्जित किया जाता है। काशी के जंगम बाड़ी स्थित पंडाल की प्रतिमा अगले वर्ष के लिए फिर से रख दी जाती है। ये सिलसिला करीब ढाई सौ सालों से जारी है। प्रतिमा का साल सत्रह सौ सड़सठ से लेकर आज तक कभी भी विसर्जन नहीं किया गया। ये दुर्गा प्रतिमा अंग्रेजों के शासनकाल से लेकर अब तक काशी के भक्तों के लिए आस्था का केंद्र बनी हुई है। इस दुर्गा प्रतिमा का भी निर्माण अन्य मूर्तियों की तरह ही सुतली, पुआल, बांस और मिट्टी से किया गया है। जब मूर्ति विसर्जन के वक्त इसे स्थान से उठाया गया तो ये मूर्ति अपने स्थान से हिली ही नहीं। उस समय से लेकर आज तक देवी की इच्छा मानते हुए यहाँ स्थापित प्रतिमा की अगले साल विधि विधान से पूजा की जाती है।
तो समझ लीजिए कि अपने दिल से आत्मा से तो हम समर्पित नहीं कर सकते, इनका महत्व अनंत है, इसका कोई वर्णन ही नहीं किया जा सकता है। एक तो ये प्राचीन माँ है और करीब दो ढाई सौ वर्ष पुरानी प्रतिमा है। विष्णु भगवान है, गणेश जी है, अन्नपूर्णा जी है। तो यहाँ पर जो है नवरात्र में एक तरह से मेला लगता है नौ दिन का, और जो प्रतिदिन आने वाले वो प्रतिदिन आते हैं दर्शन करने माँ का। ये माँ का ऐसा सच्चा दरबार है, यहाँ जो दिल से आत्मा से जो माँ के पास कलपता है उसकी हर मनोकामना माँ पूर्ण कर देती है। सबसे बड़ी विशेषता ये है, इस दरबार से कोई खाली नहीं जाता। जैसे माता वैष्णो देवी का दरबार है, वहाँ लोग जाते हैं दर्शन करने, तो इसमें कोई दो राय नहीं है। जो यहाँ आता है तो वो समझ लीजिए वैष्णो माता के दरबार में आता है। पुरानी का मतलब पुरानी तो बताया ना आपसे, करीब ढाई ढाई सौ वर्ष पुरानी मूर्ति है। और जैसा ही गुरु जी ने आपको बताया कि हमने भी बताया, इसके पहले बता चुके हैं आपको कि गर्भ से वही स्वप्न में आए, माँ आई, उन्होंने कहा कोई चना का ही हमको भोग लगा दीजिए, उसी से हमारा जो है संतुष्टि हो जाएगी और हमको काशीवास करना है। तब से माँ काशीवास कर रही है। माँ यहाँ पड़ी है अपने बच्चों के साथ। जो लोग दर्शन करने आते हैं उन पर माँ कृपा बनाती है, उनको आशीर्वाद देती है, उनकी मनोकामना पूर्ण होती है। आने वाले तो देश विदेश से छोड़िए, पूरे हिंदुस्तान के लोग करीब करीब सभी लोग आते हैं। जिनको मालूम हो जाएगा उस समय निश्चित आना ही है उसको, एक बार इस दरबार में उसको आना ही आना है दरबार में।
ये भी कहा जाता है कि जो।
जैसे बनारस ज़िले के तो छोड़ ही दीजिए, विदेश विदेश के भी, प्रदेश के बाहर और दूर दराज के उत्तराखंड और बाहर से लोग भी देश विदेश के विदेश के लोग भी आते हैं यहाँ पे दर्शन पूजन करते, स्वप्नादेश मिलता है या फ़ोटो देखते हैं माँ का फ़ोटो सपने में, फिर लोग आते हैं गूगल में सर्च करके कहाँ है क्या है पता करके फिर लोग आते हैं बनारस में।
Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।